शापीत धर, होर स्टोरी, अमारी चेनल मां तमारू स्वागत छे जेका अमावासनी रात्रे पूलकीत अने मानसी ना घरे थी खूब जजोर जोर्थी अवाज आवी रहया हतां आकाश मां चामाचिरिया तेमना घरनी आजु बाजु खूब जशोर मचावी रहयां हतां हेल्प मी, हेल्प मी, छतां कोईज पूलकीत नी मदद करी शकतू न थी रसोडा मांती वासनोंना पाढ़वाना अवाज आवे, काचनी दरेक वस्तुओ तुटी गई लाइटो चालू बंद चालू बंद थई रही हती, घरमान्ती अजीबो गरीब अवाज बहार गुंजी रहया हतां घडिक मांग नाना छोक्रानो रडवानो, तो घडिक मांग कोईनो हसवानो अवाज, तो थोड़ी वार मांग कोईना गुस्सानी एवी अलग-अलग अवाजो आवी रहया हतां। आ बधी घटना देखी ने गामवाला समझी गया के शुन थाई रहयूं छे। बधा अंदरो अंदर वातो करवा लागया। जेतरन महीना सुधी पन आघरमां सही सलामत रही। नहीं तर तो एक महीना नी अंगर जा आघरमांती पत्तपती पत्मीनों मुतदे जब भार निकड़े। एकला मांग जत्याम हुभा रहेला मांग की बीजी व्यत्ती बोली के छतान देखोने पूलकी तने मानसीना जीवन मां पना शापीत घरनी छाया पड़ी जब गई। बस हवे तो आपने प्रार्थना करी शकीए के भगवानने के पूलकी तने मानसीने सही सलामत घरनी बहार निकड़वामां मदद करे। आपने पन मानसी अने पूलकी तने त्रण महीना सुधी कंगी जना थयूं तो आपने पन निरांते बेसी गया। के हवे कंगी जनहीं थाए। पन, खबर नहीं के के मानसीने कंगी जन नथी ततुं। आवकते पत्त जोडी नती एक जनने जतकली फिडा भोगवी पड़े छे। दीजा ने कंगी जनहीं। आ सामबलता जब धा, हा, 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 कहीने अवाज करवा लागया। एकला मां जगामवाला कहेवा लागया के आपने आपना मंदीर ना पंडित श्री दयानन स्वामी जी ने बोलावा जपडशे। आपने बधान जएने बोलावी आविये स्वामी जी ने आविशुन। कहीने बधान जलोको मंदीर तरफ प्रस्थान थवाला लागया। गामवाला रस्तामां बधी वातो करतां करतां एक कलातमां सो मंदिर पहोंची पन गया। गामवाला बधां मंदिर नी अंदर जैने स्वामी जी ने प्रणाम कर्यां। स्वामी जी ए बधाने पुछियूं के शुन थयूं छे। तमारा माता उपर आवी चिंतानी लकीर साथे भ्यनी रेखाओ केम छे। गामवाला ए बधी घटनाओ स्वामी जी ने कही संब्रावी। स्वामी जी सामबली ने गामवाला जोडे गाम तरफ रवाना थई गया। रस्तामां बधां पोत पोताना मंतवयो रजु करतां हतां। अलग अलग अटकनो लगावता हतां। पन आखा रस्तामां बस स्वामी जीना मुखने दिमाग मां बस एक जवाके ते आवी गई छे। ते तेनी धिंगली ने लेवा आवी गई छे। एवा मां एक व्यक्ति साम्बली ने स्वामी जी ने पूछवा लागयो, स्वामी जी कोन आवी गयूं छे, कोन छोकरी ने लेवा आवी छे, तमे धिंगली ने ओलखो छो, स्वामी जी, स्वामी जी, स्वामी जी कंगी पन जवाबदारी आप्या वगर हात मां माला करतां करता स्वामी जी अने गाम वाला बधा गाम मां पहुंची गया। स्वामी जी मंत्र बोलवानूं शरू करियूं। मंत्रो ना उप्चार थी मानसी नी नजर स्वामी जी उपर पड़ी। स्वामी जी अने मानसी नी नजर एक थवानी साथे ज मानसी बे सेकंड मां जबेहोस थाईने नीचे पड़ी गई। मानसी ना नीचे पाढ़वानी साथ जहवामां थी एक जाटके पूलकित नीचे पड़ी गयो। गामवाला पूलकित अने मानसी ने देखवा माटे एक त्रिक्थवा लागया। बधा जलो को पूलकित ना घर्मां नजर फेरवा लागया। पूलकित नी मदद करवा माटे गामवाला घर नी अंदर जवा माटे तैयार धई गया हता। अने धिरे धिरे थोड़ा समय पची बधा पोटकोताना घरे जवाला गया। बधानना मगदमां बस एक जवीचार। अवे खून सके पूलकित अने मानसी केम हशे। आ विचारवानी साथे क्यारे सवार पड़ी गई एक खबर जना पड़ी। सवार ना पांच वागे स्वामी जी गाम मां आवी गया हतां। स्वामी जी पूलकित ना घर नी बहार मंत्रो करी ज रहया हतां। एटला मां ज गाम वाला बधा बेगा थई गया। अने स्वामी जी ने देखावा लागया। स्वामी जी ना हात मां गंगा जलनों लोटो हतो। स्वामी जी बगवान नूं नाम लईने दरवा जो खोले छे। ते एटला मां जगर्मांती मुपी भूम पड़े छे। स्वामी जी मंत्रों नी साथे जगंगा जलनों छंटकाव पुरा घर्मां करे छे। मंत्र बोलवानी साथे स्वामी जी मानसी ना मातामां प्रेम की हाथ पेर ले छे हाथे पेरवानी साथे ज मानसी होशमां आवी जाई छे मानसी ना होशमां आववानी साथे जए एक नजर पूलकित उपर पड़े छे पूर्कितनी आवी दशा देखीने मानसी ध्रूसके ध्रूसके रढ़वा लागे छे मानसी पोतानी आंखमां आंसुंग भरी ने लोको नी सामे देखे छे अने बधान ने पुछे छे, कोई तो बोलो आशूम छे कोई तो मने जवाब आपो के शूम थयूम छे मारी अने पूलकित नी आवी हालत आवी केम छे, मने कई याद केम नथी बन स्वामी जीना आदेश प्रमाने गाम मानती कोई लोको मानसी अने पूलकित ना बाजुमां कोई जजता नथी अने बस लाचार नी जेम एकबी जा सामे देखता रहे छे मानसी अने पूरती त्रण महीना मांग लोको जोड़े लागनी बांधी लिधी हती मानसी अने पूलकित लागे ज़नहीं के गाम मांग त्रण ज़ महीना रहया होए बस आटला ज़ समय मां बनने प्रेम नुन संपाधन खूप जकरियूं छे मानसी ने रटा देखी ने गामना बधा नुं भुधे हली जाई छे स्वामी जी ए मंत्र उच्चारन बंध कर्या अने हवे गामवाला ने छुट्टी आफिके तमें हवे पूलकित अने मानसी साथे वातचित करी शको छो स्वामी जी ए मानसी अने पूर्कितना हाथ मां एक लाल कलर नो गोरो बांधियो जे स्वामी जी ए पूरी रात जागी ने मंत्र नो उच्चारंती बनावियो हतो मानसी अने पूर्कितने कंगी जखबर पड़ती नथी के आशुम चाली रहियूं छे बनने एक भी जाना सामे देखे छे, आंक मांग अनेक सवालो साथे गामवालाना सामे देखे छे, मानसी एकला मांग ज़ स्वामी जी ने पुझी उन, पुझी स्वामी जी आशुन चाली रही उन छे, तमें अमने जनावो, अमारी आवी हालत केवी रिते थाई, सवालो नी मा देखीने स्वामी जी फक्त एटलूंग ज बोल्या, ए आवी गई छे, एनी दिकरी नेशोधवा, ए आवी गई छे, साथे लईने जजशे, हवे कोई ने नहीं छोड़े, गामवाला अने स्वामी जी ए पूलकित अने मानसी ने अत्यार सुधीनी बधी घटना कही संब्रावी सामबलवानी साथे जमानसी ए बीजा सवालो स्वामी जी अने गामवालाओ सामे मुकी दिधा, एवु तो शून छे आ घरमां जे कोई पन विवाहित जोड़ाने नथी रहेवा देता, एक ज महीना मां तेमना मुरुत देह बहार निकड़े छे, अने अमे जकेंत्रन महीना स बजी गया, बधानी मोट केम आवी भयानत थाई छे, अने स्वामी जी तमे कहेता हतां के ते आवी गई छे, कोन आवी गई छे, कोने शोधवा, आ बधून शुन चाली रहियूं छे, स्वामी जी एक खूब जदिरच साथे मानसी ने शांत करतां कहियूं बेटा थोड़ी जवाब आपीश, वहेला तमें बनने नाही धोईने स्वच्छ थाई जाओ, बोजन करीलो, तमें बधान ज अगियार वागे मंदिर मां हाजर थाई जजो, हुन त्यांग ज तमारी राह देखुन छूं, अने तारा दरेक सवाल ना जवाब तने मली जशे, स्वामी जी उभा थाईने मंदिर तरफ जवा माटे रवाना तई गया, अने गामवाला बधां को पोताना काम पुरा करवा माटे चाल्या गया, बाजुमां रहेता सविता मासी ए मानसी ना गाल उपर हात फेरवता कहिऊंके, बेटा, चिंता ना कर, स्वामी जी बधून ठीक करी लेशे, अगियार वादवा मां हजी 10 मिमिक बाकी हती ने बधांज मंदिरे पहों ची गयाउग, मंदीरना दर्शन करी, स्वामी जी ने प्रणाम करीने बधांज मंदिर मां पोतानूं स्थान लई ली दुम, स्वामी जीनी नजर मानसी उपर पड़ी, हजी आंखमां एज दर्द, आंखमां ए ज़ सवालों नी श्रूंखला, मनमां बेचे नी लईने बेठी छे। स्वामी जी ए बधान नी सामे एक नजर फेरवी ने कहिऊं, कोई वेकीत आ चक्रनी बहार नहीं जाए। जेने पंड जवुं होए ए अत्यार्ती जजता रहे जो। गमे तेवा संजोगो आवे छतां आ चक्रनी बहार तोईने पंड पग मुकवानों नुखी। आतलूं कहीने स्वामी जी ए तेमनी वाद कहेवानी शरू करी। एनसी वर्ष पहेलानी वाद छे। गाममां नवा नवा महेश भाई रहेवा आव्या हतां। महेश भाई जोडे पैसा तो एकला के मुकवानी जग्या ना हती। घणा समय पची पन तेना खोले दिकरो ना अवतरयों। दिकरो ना होवा थी तेना सासरिया खूब जहेरां करे दिकरीने। तेथी रामुकाका तेमनी दिकरी पायल अने गोडिया मीराने घरे लईने आवी गयां। एक दिवस रामुकाकानी तबियत बगडी हती। तो महेश भाईना घरे काम करवा पायल गई हती। बहेला दिवसे मोंटु पायलनों हात पकडीने अडपला करवा लागया हतो। बायल मोंटु थी बचीने भागी जाए छे। बीजा दिवसे पन आज थयूं। बन रामुकाकानी तबियत सारी ना होवा थी पायलने मजबुरी थी महेश भाईना घरे काम करवा जाऊंग जपड़तूं। आमने आम पंदर दिवस थाई गयां। बायल दररोज मोंटु थी कनीक ने कनीक रिते बचीने रहती। पन आजे पायल तेनी साथे तेनी अगियार वर्षनी दिकरी मीराने पन लईने आवी हती। बायल ज्यां काम करे मीरा तेनी पाचर पाचर रमे जाए। बायल बधूं घर नूं काम पतावी ने छेले मोंटु नो शेयनखंड साफ करवा गई। त्यां मोंटु साथे आजे महेश भाई पन बेसेला हतां। मोंटु पायल साथे जबरदस्ती करवा लागयो। गमे ते करीने पायल त्यांती भागीने मीरा जोडे जती जहती। बन रूम नो दर्वा जो खोलता जपायलना नीचे थी जमीन हटी गई। पायले ताकात थी महेश भाई ने धकको मारीने मीराना उपर थी दूर करिया। अने एक जन्जाहित थकपड महेश भाई ना गाल उपर छापी दी धी। महेश भाई ए जोर थी भूम पाड़ीने कहिय। पायल तुम एक नोकरानी छे। मालकीन बनवानी कोशीश ना कर। तारा अने तारी बेकोडनी दिकरीनी जग्या तो अमारा जेवानी पग नीचे जचे। आवो अवाज आववाती मोंटु तरत ज महेश भाई ना रूम मां आवी गयो। रूम्नून द्रूश्य देखीने मोंटु बधुन समझी गयो। मोंटु ए तेना पितानो विरुद्ध करवानी जग्याय मोंटु मांपन हवस जागी गई। मोंटु ए पायल ने एक जथपड मारीने जमीन उपर नाखी दी धी। मोंटु पायल उपर जबर जस्ती करवा लागयो। पायल तेनी जातने बचावती हती। बचावता बचावता तेनी नजर मीरा उपर पड़ी। पायल जोर जोरती रडवा लागी। अने गुस्सानी जग्याय बिख मांगवा लागी महेश भाई जोडे। साहब, महेरबानी करीने मारी मीराने छोड़ी दो, एक खुबज नानी छे, मारां साथे जे करवूम होए एक रो, पंड मारी मीराने छोड़ी दो, कहीने वारनवार विननती करवा लागी, पंड महेश भाई तो जाने हवसनों शेतान तेना माता उपर चड़ी गयो छे, महेश भाई ए पन गूली गयांके आतो अगियार वर्षनुम नानूम फूल छे जेने हजी खिलवानी वार छे एक बाजू पाईल रडे अने बीजी बाजू मीरा जोर जोर थी भूमो पाडे मने छोड़ी दो मने दुखे छे मने बव दुखे छे मने छोड़ी दो मम्मी मम्मी कहीने मीरा भूमो पाडे छे शतां मुकेश भाईमांग इंसानियत तो रही जन थी मीरा जेटलांग उंचे थ आमे तेनी ताका तोची पड़ी गई। आटली नानी उम्मरे आ दूशकर्मती मिरानी हालत खुब जब बगड़ी गई हती। सामे पईसा नाख्या। बायल माटे तो जीवन न जहतूं ए बधूं जमीरान हती। बन तेनी वाद कोई ए ना समझी ना गाममां तेने न्याय करियो। ना कोई तेना माटे आवी ने उभूं रहियूं। बायल ना हात मां मीरानी लाश देखीने मुकेश भाईना घर ने श्र आप दरेक जन्ममां तारे भोगवोज पडशे। आटलूं कहीने पायल त्यां रहेला चपपाती पोताना हातनी नसकापी ने त्यां जपोतानो देहापी देछे। नुप्तियु पामता पहेला पायल बोले छे। हुम फरिथी आवीश मारी मीराने लेवा अने तारे एतो सदाय तने याद रहेशे। हुम आवीश फरिथी याद राक्चे तुम। याद राक्चे, ना अवाज चारे बाजु गुंजता पायल नी आतमा तेना शरीर मांती दूर थाई जाई छे। थोड़ा दीवस पची महेशभाई मानसिक स्थिती गुमावा लागया। ते एक दिकराने जन्मा आपयो। पन अगियार दीवस थतां थतां जपायल नो अवाज फरिथी ए घरमां गुंजवा लागयो। अने बारमा दीवसे सवारे बालक ने रमाडवा माटे हातमां लीधो त्यारे खबर पड़ी के बालक नु मुरुत्यु थाई गयूं छे। घरम वार आ घटना थवाती मोंटु पन तेनी मानसिक स्थिती गुमावी बेठो हतो। तेनी पतनी घर छोडीने जती रही हती। मोंटु पस्तावानी साथे बोले छे, मम्मी अमे जे करियूं एक होटूं हतुं। बन ते केम आवूं करियूं। ते आ मिलकत अने मोभाने साचव वा माटे ते मिराना देहनी अस्ती हजी पन साचवीने राखी छे। त्यारे ए रामुकाकाने आपी देवानी हती। अमे तो माफीना काबील पन नथी। बन तुम आटली समझदार होवा चतां ते केम भूल करी। लिला बेननी आंखो मान्थी टपटप आनसु वहेता मारी बूल छे पन मने एम हतुं के हुम एनी दिकरीनी अस्ती साचवीने राखीश तो ए आपना परिवारने नुकसान नहीं पहोंचाडे। बन हुम खोटी पडी। ते तेनी दिकरीना न्याई माटे जरूर आवशे। अने आपने कनी नहीं करी शकीए। एक एक करीने बध आपने नाना भाई करे छे। गामवाला ए ना पढ़िया चतां मुकेश भाईनो नानो भाई आ घर ने हम्मेशा भाड़े आपतो जहतो। अने तेमना डरती गाममान थी कोई तेमने नापन नथी पाड़ी शकता। एनसी वर्षो मांग 127 लोको अलग-अलग रिते मर्या छे कोई पूलकित जेवी रिते दिवाले अगडाईने मर्यूंग छे, तो कोई तेनी मानसीक स्थिती गुमावी बेठयूंग छे, कोई एकसिरंट थी मरी गयूंग छे। घरमां लोको अलग-अलग बधी वस्तुओ देखाती हती। अमुक वखत तो लाशमां थी कीडा बहार आवे त्यारे तो खबर पड़े के अंदर कोई मरी गयूंग छे। बहेली वखत एवूंग थयूंग के पती पतनी माटे पती ने नुकसान पहुंचे छे। अने मानसी तने एक खरोज पन नथी आवी। गामवाला एटला मां बोलवा लागया, स्वामी जी पन केम आवूं अमे पन पहेलिवार जा आवूं देखियूं। स्वामी जी तरत जा बोल्या आनूं कारण छे। मानसी ना अंदर रहेला नवजात शीशू ना कारने। मानसी ने कई जन थी थयूं। आ सामबलता जगाम वाला अंदरो अंदर वातो करवा लागया। बधां खूश थयां। मानसी पन तेनी आंखमां खुशीना आंसु साथे तेना पेट उपर हात फेरवा लागी। अने पूलकित सामे हसवा लागी। स्वामी जी बोल्या, हा बेटा, तुम पेट थी छे, तारा अंदर एक नानो जीव जीवी रहयो छे, बस आज कारने पाईले तने हात पन नथी लगावयो, अने पूलकित पन हाल आपणी वच्चे छे, अवतरन ची हम, एवा मांग पूलकित गंभीर थाईने बोल्यो, स्वामी जी अने घर छोडी दैशूं तमारा उपर थी आ मुसीबत हटी जशेने, हवे आ गाममां नथी रहेवों, हुम, मानसी अने मारा आवनारा बालक माटे मारे कोई मुसीबत नथी लेवी, एवा मांग तरत जा स्वामी जी ए बोल्या, पूलकित मुसीबत एवी वस्तु छे, तुम ज्यांग जैये त्यांग तारी साथे साथे जावशे, जो आ बालक तने जीवनदान आपी शके छे, तो आ जबालक ना कारने आपने शुम करीए जेथी पाईलनी आत्माने शांती मिले, पाईल खराब नथी तेनी दिकरी साथे थेला आवा दुशकर्मती कोई पन मांग सुझबूझ ज गुमावी ने कंगी पन करी शके छे, पन हवे हूं पाईलनी आत्माने शांती आपवा मांगू छुम, स्वामी स्वामी जी तमें कहेशो एम हूं करीश, मारे आ मुसीबत्ती मारे पन निकलवूंग छे अने बीजा लोकोंने पन बचाववा छे, स्वामी जी तमें कोई उपाय कहो अमने, हूं बधूंग ज करवा तैयार छूं, स्वामी जी आ सामबली ने तरत जब बोल्या, आनो उपाय बस एक जचे, कि मीरानी अस्तियों शोधी ने तेनूं विसर्जन करिये, मीरानी अस्ति क्यांग छे जे कोई ने पन खबर नथी, ज्यां सुधी मीरानी अस्तियों नूं विसर्जन नहीं थाय त्यां सुधी पायल नी आत्मा आम जब बटकती रहे शे, मानसी अने पूलकित बोले, स्वामी जी मिरानी अस्ती शोधी ने शास्त्रों प्रमाने विसर्जन करीशूं। स्वामी जी आ सामबली ने खूश थाई गया। बगवाननी कृपा छे के तमे अहीन्या रहेवा आवया। बगवाननी मरजी तमे आ गाममांत्रन महीना सुधी जीवता रहया। बगवाने तमने सारा काम माटे मोकल्या छे। बन बेटा तमे जेटलूंग धारो छो एटलूंग आसान नथी। बायलनी आत्मा तमने हेरान परेशान करशे। तेने मिरानी अस्तिने हात पण नहीं लगाडवा दे। मिरानी अस्तियों क्यांग छे एकोईने खबर नथी तमारे शोधवी पडशे। अवतरन ची हुन। बुलकित अने मानसी स्वामी जीना बताव्या प्रमाने बजार मांग थी दरेक वस्तु लईने आव्या। बुलकित अने मानसी पुरा घर शोधीली धूम। बन मिरानी अस्तियों क्या ने नामली। मानसी थाकीने एक खुर्शी मांग बेसी गई। बुलकित पन हारीने बेसी गई। एवा मांग ज मानसीनी नजर मंदीर मांग गई। मंदीर पर उपर नानो स्टिल नो डब्बो हतो, मानसी तरत जए डब्बो लईने तेने खोलियो, अने देखीने थकान खुशी मांग बदलाई गई, ते डब्बा मांग मिरानी अस्थियो हती, लिलाबेने मिराने अस्थियो मंदीर मांग संताडीने राखी हती, मानसी ए जोर स्वामी जी आपने आविधी क्यारे करीशूं। क्यारे मीरानी आत्माने पन शान्ती मलशे। स्वामी जी बोल्या, बेटा, आपने आवतिकाल सवारे आविधी शरू करीशूं। ते मां तारे अने मानसी ने बेसवानुंग छे। याद राक चे बेटा तमने बननेने कंगी ज नहीं थाई, भगवाननी कृपा छे तमारा उपर, कंगी पन थाई पन तुम विधिमांगती उभो नथी थतो, आटलूं कहेता ज मानसी अने पूलकित राजी थाई जाई छे, बीजा दीवसे सवारे मानसी, पूलकित अने स्वाम जी साथे गामवाला पन पूलकित ना घरे विशर्जनी विधिमांग बेशिया, विधि शरू थवानी साथे ज घर मांग अजीब अजीब अवाज आवा लागया, फरिथी बस एज अवाज, नानूं बालक रड़्टूं होए, तो घडिक मांग हसवानो अवाज, तो घडि अवाज थवा लागया, रसोडा मांग थी वासन नीचे पड़वा लागया, बहार थी हवा अंदर आवा लागया, शतांग मानसी अने पूलकित साथ्चा मन थी मीरा माटे पूजा करता हता, बस पूजा पूरी थवा आवी जहती, अने एटला माटे जोर जोर थी रड़व तो तेना साथे थई रही छे। एटला मां स्वामी जी मंत्र बोले छे। अने पायल नो अवाज स्पष्ट संबड़ाई छे। तो आजे केम तमें आव्या। हुँँग मारी मिरानी रक्षा जाते जकरी शकूंग छूंग। मारे कोईनी जरूर नथी। जता रहो बधां अहीं थी। अवतर नची हूं। बायल बोली जरही हतीने तरत जमानसी बोली। दिदी हूं मानसी छूं। तमें तो मारो जीव बच चेले कोई जनती आवतूं। मारी मिरा तरपीने मरी छे। शतांग तेनो न्याय करवा माटे कोई जागल ना आव्य। हूं। हूं केवी रिते कोईनो विश्वास करूं। मानसी आ सामबलता कहे छे। दिदी, तमने मारा उपर विश्वास ना होई तो तमें मने अने पूल साथे बोले छे, दिदी मीरा साथे खूब जखराब धयूं। बन तमें एने आयोनी मांगती जवा नहींग दो तो एके वी रिते नवो जन्म लई शक शे। मीरा नी आत्मा तडपे छे, तेने मोक्ष जोई ए छे, तमें तमारी दिकरी माटे मीरा ने जवादो। बायल जो पूरी थयांग पची मानसी औने पूलकित बनने नदी किनारे अस्तियों नूं विसर्जन करवा जाए। विसर्जन करतांग करतांग मानसी नी आंखमांती हलहल आंसू वहे छे। अने मीरा साथे थायली बधी ज तकलीफ महेसुस करे छे। बायल आ देखता जबोले छे, मा जीवनमांग घणा मानसोंने देख्या छे। बन तारा जेवी कोईने नहीं। आ घरमांग जेटलांग रहेवा आवता ए बधानना अंदर कनिक ने कनिक स्वार्त हतोज। मने एमनी हत्यांके तडपावता बिल्कुल खचकार थयो नथी। बन आजे तमे देखीने तुम मार दिकरीना दूखे दूखी थयी। ते मारी दिकरी माटे तारा बालक नो जीवदाव उपर मुक्यों। जाहूं ज श्राप आपवा वाली, आजे तेने आशिर्वाद आपूंँ छुंके, मारी दिकरीनूं बधूं दूखते अनूभव्यूं छे तो तारा बालकनी दरेक तक खूशियों थी भरेलूं रहे। आटलूं बोलता जपायल गायब थाई गई। मानसी खूश अने दुखी बनने स्वर्मां गडवा लागी। गामवाला बधां खूश थाई गयां। थोड़ा महीना पची मानसी अने पूलकी ते ए घर खरी दिली धूं। मानसी ए मिरा अने पायल नो फोटो तेना घर नी दिवाले सुशोबित करयो। तेना आंगने एक नानी धिंगली रमती थाई गई। मानसी ए धिंगली नूं नाम मिरा राक्यूं।